डियम की अनोखी पहल से बच्चों की मिलेगी नई उडान जी हाँ जनप जालोन के राजकिये इंटर कॉलेज उरई के सभागार में जालोन एजूकेशन ट्रस्ट और भारत विकास परिशत के सहयोग से संचालिज जालोन केरियर प्रोग्राम के दूतिय सत्थ वा इंजीनियर मेडिकल साइन्स फाउंडेशन के प्रथमसत का उद्घाटन हुगा कारिकरम के मुख्य अतिति डॉक्टर मननान अक्तर एवं जिलाधिकारी जिलाविध्याले निरिक्षक भागवत पतेल जालोन के कर्व कमलो द्वारा किया गया इस आउसर पर जिलाविध्याले पूर्वे भागयत धक्ष गड़ित स्री आर सी चंदेल प्रोफेसर कैमिस्ट्री आई एम बी द्वारा बच्चु का मार्क दर्शन किया गया उक्ति दौनों कारिकरम में भारत विकास परिशत द्वारा संचालत किया जाएंगे इसको इंजीनियर अजय टॉरिया स्री संज शेक निरंजन ससिक्ष एवं अमित द्वारा फाउंडेशन कोर्स एवं टेक्निकल सपोर्ट दिया जाएगा इस मौके पर गर्त वर्ष जालॉन केरियर प्रोग्राम में सिक्षणकार एवं कक्षाओं को सोचालू डूप से संचालन हेतु जिला अधिकारी महुदे द्वार श्री महेश निरंजन, अमित गुपता, श्री श्याम गुपता, डॉक्टर विजय, क्रिशन गुपता, श्री मनीश पालिवाल, मुहमद आयूश, सियोकमार शर्मा, कोमल सिंग, शतेंद सिंग, चोहांत, सिरी मती, सरिकतिवारी, आनंद, और अभिशेक निरंजन, अमित र पूर रिटार्ड सिक्षकों को नियुक्त पत्र बित्रित किये गए, उक्ति सिक्षकों से फाउंड़ेशन कोर्स में सही युक करने का आहान किया गया, सिरी मान भागवत पतेल, जिला बे ध्यालन रिक छड़ने गूश लाकी की, दोनों कोर्स की कक्छाएं, उन्नीस तारी बच्चों को मौके पर बित्रित की गई, इस संचालन की जिम्मेदारी इंजीनियर अजय टौरिया दोरा की गई, सिरी मुनिलाल वर्मा, प्रधानाचार राज की एंटर कॉलेज, उरही दोरा, सभी अधितियों एवं प्रति भागियों का आभार प्रकट किया गया को अधिता बित्रियार प्रोग्राम प्रोग्राम को लाज किया थी, तो इस के लिए प्रोग्राम में उपको आईएस, PCS, COER, PCS या वह भी कॉम्टेटिव एच्जाम उसके लिए निशुर्ण को लोगों ने परच़दर वाई थी, और उस में से हमारे 30 बच्चों में सचे सफन को देखते हुए, जो हमारी टीम है यहां पर है, जाहे वो डियाँ साप की टीम हो, हमारे दिखास के लिए हम ने पर बच्चों को केरियर, जो हायर केरियर है उसके अनावा जो मेडिसिन और इंजिर्लिंग के करियर, उसके लिए कुछ बच्चे रहते हैं, उसको भी हम सब्सक्राइब कर देखते हैं, जो हमारे चात्रे यहां पर है, जिनको बतिवा तो है, जिनको उनके पास साधर नहीं है, उनको जो हम साधर आवाइट करा सके हैं, जो हम जो है, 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 जालोन से UP24 News के लिए मनोज सिभरे की रिपोर्ट